हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं शिवानी और आप देख रहे हैं News World India का मसालेदार प्रोग्राम Bollywood Gupshup. और वक्त हो गया है बॉलीवुड की ताज़ा चटपटी और मसालेदार खबरों से रूबरू होने का। तो देर किस बात की, चलिए करते हैं शुरुआत बॉलीवुड की खास खबरों के साथ। शादी का खुशियों का भरा माहौल, जी हाँ, सुंदर सुंदर दुल्हन, फेरे, वरमाला, लगता है ना कितना रॉकिंग। लेकिन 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 जैसे ही टाइम आता है विदाई का और दुल्हन रोने लगे और उसका मेकअप बहने लगता है तो हो जाता है ना कितना शॉकिंग। आइए नजर डालते हैं हमारे रॉकिंग और शॉकिंग खबरों पर। जब जिंदगी में खुशियां होती है ना तो चेहरे पर हमेशा स्माइल बनी रहती है। आपको पता है चेहरे पर गम कब आता है? जी हाँ, जब हमारी लाइफ में आता है कोई ड्रामा। कुछ ऐसा ही ड्रामा चल रहा है हमारे अगले सेगमेंट में, तो चलिए चलकर देखते हैं कि क्या है यहाँ पे छाए गम के बादल या चेहरे पर छाई है स्माइल।
बता दें कि अंकिता ने इसे शेयर करते हुए लिखा, कुछ कहानियां प्यार में अपना यकीन कायम करती हैं। साथ ही अंकिता ने लिखा, कभी भी बहुत देर नहीं होती है। जैसा कि हमने पहले ही आपको बता दिया है कि पवित्र रिश्ता टू में शाहिर शेख और अंकिता लोखंडे लीड रोल में नजर आएंगे और जिनका पहला लुक भी रिवील कर दिया गया है। अब जल्द ही ये शो ऑन एयर होने वाला है। आपको बता दें कि पवित्र रिश्ता टू के पहले सीजन में सुशांत सिंह राजपूत ने मानव का किरदार निभाया था और इसी किरदार ने उन्हें घर घर में पहचान मिली थी। इस शो से वो कई सालों तक जुड़े रहे और हर दर्शक के दिल में सुशांत ने एक अलग जगह बनाई। आज भले ही सुशांत हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनकी मासूमियत और जबरदस्त एक्टिंग के लिए वो हमेशा याद किए जाएंगे।
जरा सोचिए कि बंगाल की सब्जी में या फिर बंगाल की दाल में अगर लग जाए साउथ का तड़का, फिर क्या होगा? जी हाँ, वही होगा जो अभी बैरिस्टर बाबू में हो रहा है। क्योंकि लीप के बाद हमारी बंधुता बड़ी क्या हुई, उसके अंदर तो साक्षात चेन्नई एक्सप्रेस के मनम्मा आकर समा गई है। देखिए उनका ये अंदाज जो है बड़ा मजेदार।
अय्यो रामा, बैजंती ये तुम क्या करती? अरे मतलब कि अब बैजंती ऐसे ही बात करती है जैसे फिल्म चेन्नई एक्सप्रेस में मिनम्मा किया करती थी। अब आजकल टीवी पर बैजंती खूब छाई हुई है। उसकी भाषा, उसका लुक, सब कुछ चेन्नई एक्सप्रेस के दीपिका पादुकोण की याद जरूर दिलाएगा। अब वो क्या है ना कि वो अपने बैरिस्टर बाबू से मिलने के लिए गई है और वो उन्हें थोड़ा सा परेशान भी कर रही है, क्योंकि बैजंती ये देखना चाहती है कि क्या अनिरुद्ध उससे अभी भी प्यार करता है या नहीं। अरे इसलिए तो वो झूठ का नाटक भी कर रही है कि उसे किसी लड़के से मिलने जाना है, और अनिरुद्ध है कि बेचारा जैसे तैसे बैजंती पूछ रही है और उसको बताते जा रहा है। लेकिन अनिरुद्ध बाबू, आपको क्या पता कि बैजंती आज आपको छेड़ने के मूड में है। और देखिए यहाँ तो बैजंती अनिरुद्ध से अपनी तारीफ भी करवा रही है। अब वो क्या है ना बंदिता ये जानना चाह रही है कि अनिरुद्ध के दिल में आखिर बंदिता के लिए प्यार है या नहीं। धीरे धीरे वो बैजंती बनकर दिल जीतेगी अनिरुद्ध का, और जब उसके बाद उसे लगेगा कि सही मौका आ गया है बैरिस्टर बाबू को ये बताने का बैजंती ही उसकी बंदिता है, तो वो ये कदम जरूर उठाएगी।
भाई उन्नीस सौ उनसठ में रिलीज हुई फिल्म नौरंग का गाना याद है आपको? जारे हट नटखट, जहां एक मुखौटा पहनकर लड़का और लड़की दोनों का डांस कर दिया गया था। जी हाँ, क्या कमाल था ना वो, उसके एक्सप्रेशन भी, अदाएं भी, सब एकदम कमाल का था। वेल गेस what, हमारी जो इमली है ना वो इससे इंस्पायर हो गई है। तो हुआ यूं कि अगर आदित्य की मॉम उसको डांस कंपटीशन में आने से रोक रही है, लेकिन हमारी इमली की क्रिएटिविटी तो देखिए, उन्नीस सौ उनसठ का जादू दो हज़ार इक्कीस में उसने चला दिया।
इमली तो आदित्य के साथ स्टेज पर डांस करने वाली थी, क्योंकि इस राउंड में पति पत्नी दोनों को डांस करना था, लेकिन आदित्य गायब है क्योंकि उसे तो अपर्णा ने घर में बंद कर दिया है। और अब इधर इमली परेशान हो रही है कि वो आखिर करे तो क्या करे। अब इस समस्या का समाधान तो कुछ निकालना ही पड़ेगा। तो देखिए इमली का ये यूनिक परफॉर्मेंस, जहां वो एक ओर इमली बनी है तो दूसरी ओर आदित्य के लिए भी खुद डांस कर रही है। इमली ने डांस तो कर लिया, ऑडियंस ने एंजॉय भी कर लिया, लेकिन क्या वो ये राउंड जीत पाएगी? हमें तो नहीं लगता कि वो ये कंपटीशन जीत पाएगी। खैर अभी तो आखिरी राउंड बाकी है और क्या होगा ये तो हम भी नहीं जानते।
फिल्मों में शादियों की थीम वाली कहानियों की जो सक्सेस की गारंटी है ना, वो दूसरे टॉपिक्स के कंपेयर्स में ज़्यादा मानी जाती है। वैसे रिकॉर्ड्स भी इसके पक्ष में ही है। अब अगर बात करें निर्देशक देवांशु सिंह की डेब्यू फिल्म चौदह फेरे की, तो ये फिल्म भी इस परसेप्शन को और पक्का करती है। आइए जानते हैं कि क्या है सच इन चौदह फेरों के पीछे।
कहानी की शुरुआत होती है यहाँ से, जहाँ बिहार का लड़का और राजस्थान की लड़की होती है। दोनों जवान और खूबसूरत हैं और दिल्ली के कॉलेज में मिलते हैं। फिर इन्हें पहली नजर का प्यार होता है और पढ़ाई के बाद फटाफट एक मल्टीनेशनल कंपनी में नौकरी लग जाती है। नए जमाने के हिसाब से दोनों प्रेमी जोड़े लिव इन में रहने लगते हैं, लेकिन शादी कैसे होगी, सबसे बड़ी दुविधा यहाँ आती है। दोनों ही जिन जगहों से बिलोंग करते हैं वहां के रईस, बाहुबली बिजनेसमैन अपनी पारंपरिक सोच और बंदूकों की आन बान शान बनाए रखने के लिए जाने जाते हैं। ऐसे में हीरो हीरोइन की लड़ाई सिर्फ एक ही साइड से नहीं है। अब यहाँ दोनों को दोनों साइड से लड़ना पड़ेगा, कुछ चोरी छुपे करना पड़ेगा तो कुछ झूठ बोलने पड़ेंगे।
लेखक निर्देशक की इस जोड़ी ने इसी हिस्से में रोमांस के साथ कॉमेडी के लिए स्पेस बनाई है और दर्शकों को एंटरटेन किया है। बता दें कि जी फाइव पर रिलीज हुई पौने दो घंटे से कुछ ज्यादा की ये फिल्म पारंपरिक सिनेमा के दर्शकों के लिए है। परिवार और भारतीय संस्कारों के बीच यहाँ मॉडर्न जिंदगी की बनावट भी है। ठाकुर परिवार के संजय लाल सिंह यानी कि विक्रांत मैसी और जाट परिवार की अदिति यानी कि कृति खरबंदा घर से दूर रहकर भी अपने पप्पा के खौफ से डरते हैं, उनकी कही बात को जरा भी नहीं टालते। तो इस तरह दोनों संस्कारी हैं। मजे की बात तो ये है कि दोनों प्रेमी ये बात अच्छे से जानते हैं कि उनके घर में लव मैरिज को मंजूरी नहीं मिलेगी। खैर, आगे की कहानी कुछ यूं होती है कि संजय और अदिति अपने करियर में सफल हो जाते हैं और कंपनी का बॉस उन्हें अमेरिका भेजने के लिए राजी हो जाते हैं। इसके बावजूद वो अपने माता पिता और भाई से डरते हैं। वो भागना नहीं चाहते क्योंकि उन्हें पता है कि उन्हें ढूंढ कर गोली मार दी जाएगी। फिर वो रास्ता निकालते हैं, कुछ ऐसा प्लान किया जाए जिससे सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। वो कहते हैं ना, जहां चाह वहां राह। चौदह फेरे दर्शकों को एक के बाद एक दो शादियों के ताने बाने में उलझाए रहती है और तेज गति से आगे चलती है। फिल्म में कहीं कहीं आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन बात उलझती नहीं है। विक्रांत मैसी और कृति खरबंदा पूरी फिल्म अपने कंधों पर आगे लेकर बढ़ते हैं। वैसे भी बीते एक डेढ़ साल में विक्रांत ने ओ टी टी पर अपनी खास पहचान बना ली है। कार्गो, डॉली किट्टी और वो चमकते सितारे, गिन्नी वेड सन्नी, रामप्रसाद की तेरहवीं से लेकर हसीन दिलरुबा जैसी फिल्मों के साथ उन्हें क्रिमिनल जस्टिस और मिर्जापुर में सराहा जा चुका है। जबकि गेस्ट इन लंदन, वीरे की वेडिंग, यमला पगला दीवाना, फिर से और पागलपंती जैसी फिल्मों के साथ कृति खरबंदा फैमिली एंटरटेनर फिल्मों में दर्शकों के बीच पहचान बनाने में कामयाब रही हैं। आपको बता दें कि इस फिल्म में गौहर खान, जमील खान और विनीत कुमार भी चौदह फेरे में अपने रंग में नजर आते हैं। वैसे फिल्म शुरू से अंत तक शादी की बातों के ही ट्रैक पर चलती है, जरा भी इधर उधर नहीं होती है। पारंपरिक परिवार में लड़के लड़कियों के दूसरी जाति या धर्म में शादी का विरोध यहाँ खुलकर उभरता है। संजय की बहन पहले ही प्रेम विवाह करके घर से भाग चुकी है, तो अदिति के पिता को डर है कि उनकी छोटी बेटी स्वाति जयपुर से बहुत दूर कलकत्ता चली गई है, तो कहीं हाथ से ना निकल जाए। दिल्ली तक गई बेटी अदिति की बागडोर तो उन्हें अपने हाथ में महसूस होती है, क्योंकि दिल्ली से जयपुर खास दूर नहीं है। फिल्म में संजय और अदिति की लव स्टोरी के बीच परिवार हाशिए पर नहीं है। वैसे इस फिल्म में वास्तव में परिवार के मुखियाओं के पास ही सबकी लगाम नजर आती है। वहीं परिवार के साथ हीरो हीरोइन का जुड़ाव भी यहाँ खूब दिखता है। वैसे लंबे समय के बाद आपको ऐसा एक्टर मिलने वाला है जो लगातार अपनी माँ बहन के लिए प्यार रखते हुए दिखेगा। शादी के बाद भी उन्हें अकेला नहीं छोड़ेगा। कुल मिलाकर इस लिहाज से ये फिल्म आज के जमाने के प्रेम और परिवार को साथ बनाए रखने की एक कोशिश भी है।
बॉलीवुड एक्ट्रेस करिश्मा कपूर और करीना कपूर खान, जिन्हें प्यार से लोलो और बेबो कहा जाता है, बता दें कि दोनों बहनें जल्द ही कुछ यूनिक और इंटरेस्टिंग लेकर आने वाली है। जी हाँ, अब हाल ही में करीना कपूर की बहन करिश्मा कपूर ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपनी बहन करीना के साथ फोटो की एक झलक शेयर की है। आइए जानते हैं क्या है इस तस्वीर के पीछे की एंटरटेनिंग खबर।
करिश्मा ने फोटो को शेयर करने के साथ कैप्शन दिया, बेबो के साथ हमेशा स्पेशल शूटिंग, कुछ रोमांचक जल्द नजर आने वाला है। वहीं करीना ने अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर भी करिश्मा और निर्देशक पुनीत मल्होत्रा के साथ एक तस्वीर शेयर की है। बता दें कि एक्ट्रेस करिश्मा कपूर नब्बे के दशक के सुपर हीरोइन में से एक हैं, जिन्होंने अपने करियर में कई सुपरहिट फिल्में दी हैं। करिश्मा कपूर ने हर पॉपुलर एक्टर के साथ काम किया है। वहीं करिश्मा की पर्दे पर जोड़ी सबसे ज्यादा गोविंदा के साथ पसंद की गई है। करिश्मा कपूर ने भले ही फिल्मों से दूरी बना ली हो, लेकिन वो अपने फैंस के साथ जुड़े रहना बिल्कुल भी नहीं भूलती हैं। अब हाल ही में करिश्मा कपूर ने अपनी छोटी बहन और बॉलीवुड एक्ट्रेस करीना कपूर के साथ एक फोटो शेयर की है, जो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। फोटो को शेयर करने के साथ ही करिश्मा कपूर ने फैंस को बड़ा हिंट भी दे दिया है। अब अगर बात करें करिश्मा के वर्क फ्रंट की, तो करिश्मा कपूर ने फिल्म प्रेमी कैदी से अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की थी। बता दें कि ये फिल्म साल उन्नीस सौ इक्यानवे में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में करिश्मा की एक्टिंग को लोगों ने खूब पसंद किया था। करिश्मा ने बॉलीवुड की कई फिल्मों में जबरदस्त प्रदर्शन करते हुए बॉलीवुड में खूब नाम कमाया। वहीं करिश्मा पिछले साल दो हज़ार बीस में मेंटलहुड की वेब सीरीज में भी दिखाई दी थी। इस वेब सीरीज में भी उनके किरदार को खूब पसंद किया गया था। बता दें कि इस वेब सीरीज में उन्होंने मीरा शर्मा का किरदार निभाया था।
सिंगर हिमेश रेशमिया अपने आप में एक कंप्लीट पैकेज है। जी हाँ, Himesh playback singer, music director, song writer, producer होने के साथ साथ एक्टर भी हैं। हिमेश तेईस जुलाई उन्नीस सौ तिहत्तर को गुजरात में पैदा हुए थे। आज इस खास मौके पर जानते हैं हिमेश रेशमिया से जुड़े कुछ खास बातें।
हिमेश रेशमिया ने उन्नीस सौ अंठानवे में फिल्म प्यार किया तो डरना क्या से म्यूजिक डायरेक्टर के तौर पर अपना करियर शुरू किया था और दो हज़ार सात में फिल्म आपका सुरूर से एक्टिंग में भी डेब्यू किया था। आपको बता दें कि हिमेश रेशमिया सिंगर नहीं बनना चाहते थे, लेकिन इनके पिता चाहते थे कि इनका बेटा बड़ा सिंगर बने। वहीं हिमेश ने इंडस्ट्री में कदम रखा और उनका पहला एल्बम आपका सुरूर जबरदस्त हिट हुआ। वैसे आज भी उनके फेमस गाने आशिक बनाया आपने या झलक दिखला जा अक्सर लोग गुनगुनाते हुए दिखते हैं। हिमेश रेशमिया एक खास स्टाइल में गाते हैं। हमेशा ऊर्जा से लबरेज इस सिंगर एक्टर को नाक से गाने वाला सिंगर भी माना जाता है। बॉलीवुड में हिमेश अपने यूनिक स्टाइल के लिए मशहूर हैं। बता दें कि हिमेश रेशमिया को बतौर म्यूजिक डायरेक्टर दो हज़ार तीन में फिल्म तेरे नाम से सफलता मिली। वहीं हिमेश ने एक सौ बीस से ज्यादा गानों को कंपोज किया है और सात सौ से अधिक गाने गाए हैं।
लग्जरी स्टाइलिश लाइफ जीने के शौकीन हिमेश रेशमिया पहले ऐसे भारतीय हैं जिन्होंने लंदन के वेम्बले स्टेडियम में परफॉर्म किया है। अगर बात करें हिमेश के लव लाइफ के बारे में तो हिमेश रेशमिया ने अपनी पहली वाइफ कोमल रेशमिया को तलाक देकर सोनिया कपूर के साथ शादी की है। कोमल से उन्नीस सौ पंचानवे में शादी हुई थी जो कि दो हज़ार सत्रह तक चली। अब हिमेश के वर्क फ्रंट की बात करें तो हिमेश इन दिनों रियलिटी शो इंडियन आइडल बारह को जज कर रहे हैं। करीब तेईस साल से फिल्म इंडस्ट्री में एक्टिव हिमेश म्यूजिक वीडियो और लाइव शो में मोटी कमाई करने वाले सेलिब्रिटी हैं। हिमेश रेशमिया ने उन्नीस सौ अंठानवे में फिल्म प्यार किया तो डरना क्या से म्यूजिक डायरेक्टर के तौर पर अपना करियर शुरू किया था और दो हज़ार सात में फिल्म आपका सुरूर से एक्टिंग में भी डेब्यू किया था। आपको बता दें कि हिमेश रेशमिया सिंगर नहीं बनना चाहते थे, लेकिन इनके पिता चाहते थे कि इनका बेटा बड़ा सिंगर बने। वहीं हिमेश ने इंडस्ट्री में कदम रखा और उनका पहला एल्बम आपका सुरूर जबरदस्त हिट हुआ। वैसे आज भी उनके फेमस गाने आशिक बनाया आपने या झलक दिखला जा अक्सर लोग गुनगुनाते हुए दिखते हैं। हिमेश रेशमिया एक खास स्टाइल में गाते हैं। हमेशा ऊर्जा से लबरेज इस सिंगर एक्टर को नाक से गाने वाला सिंगर भी माना जाता है। बॉलीवुड में हिमेश अपने यूनिक स्टाइल के लिए मशहूर हैं। बता दें कि हिमेश रेशमिया को बतौर म्यूजिक डायरेक्टर दो हज़ार तीन में फिल्म तेरे नाम से सफलता मिली। वहीं हिमेश ने एक सौ बीस से ज्यादा गानों को कंपोज किया है और सात सौ से अधिक गाने गाए हैं। लग्जरी स्टाइलिश लाइफ जीने के शौकीन हिमेश रेशमिया पहले ऐसे भारतीय हैं जिन्होंने लंदन के वेम्बले स्टेडियम में परफॉर्म किया है। अगर बात करें हिमेश के लव लाइफ के बारे में तो हिमेश रेशमिया ने अपनी पहली वाइफ कोमल रेशमिया को तलाक देकर सोनिया कपूर के साथ शादी की है। कोमल से उन्नीस सौ पंचानवे में शादी हुई थी जो कि दो हज़ार सत्रह तक चली। अब हिमेश के वर्क फ्रंट की बात करें तो हिमेश इन दिनों रियलिटी शो इंडियन आइडल बारह को जज कर रहे हैं। करीब तेईस साल से फिल्म इंडस्ट्री में एक्टिव हिमेश म्यूजिक वीडियो और लाइव शो में मोटी कमाई करने वाले सेलिब्रिटी हैं।
कल ही एक माने हुए पंडित ने देखी मेरी कुंडली और मुझसे कहा कि आने वाला है मेरा mister right. O M G, कैसा होगा वो, कहाँ होगा वो। खैर छोड़िए मेरी कुंडली, अब जरा नजर डालिए हमारे अगले शो पर जिसका नाम है कुंडली भाग्य, और देखते हैं इनकी कुंडली में आखिर क्या चल रहा है।
सीरियल में आ गया है चेंज। जी हाँ, क्योंकि सीरियल के जो राइटर हैं उन्होंने कुछ नया ट्विस्ट ला दिया है और वो ट्विस्ट ये है कि सीरियल में अब लीप आ गया है। खैर ये तो शुरुआत है, वो कहते हैं ना कोई भी चीज कभी खत्म नहीं होती, लेकिन अभी भी ये सीन देखकर हम तो यही कहेंगे कि ये तो बस शुरुआत है। सीरियल ने ले लिया है लीप और लीप के बाद कहानी एक दिन में ही बदल गई और कहानी के साथ साथ किरदारों का भी रूप बदल गया है। और कहते हैं ना कि जब नई शुरुआत करते हैं तो गणपति के पूजन के साथ करते हैं। अब कुछ ऐसा ही हो रहा है यहाँ। करण और प्रीता आज बप्पा की आरती कर रहे हैं और साथ ही घर वाले भी एक एक करके आरती कर रहे हैं और बप्पा का धन्यवाद दे रहे हैं। अब यहाँ दादी का जन्मदिन है और प्रीता तो वैसे भी दादी की लाडली बहू है। अब जब कुंडली भाग्य में खुशियां तो जैसे buy one get one free ही बनकर आई है। अब भाई दादी के जन्मदिन के साथ ही ऐसा लग रहा है कि प्रीता भी माँ बनने वाली है। अब भाई चक्कर तो कुछ ऐसा ही लग रहा है। खैर देखते हैं आगे क्या होता है।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फ़ोन की भी घंटी बज जाए। अरे नहीं समझे? अरे हम बात कर रहे हैं यूट्यूब की फेम प्राजक्ता कोली की। जी हाँ, Entertainment की दुनिया फिल्म और टीवी इंडस्ट्री तक ही नहीं शामिल है। अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे यूट्यूब, इंस्टाग्राम और कई दूसरे प्लेटफॉर्म पर भी कई लोग अपना टैलेंट दिखाते हैं। लोगों को इंस्पायर करने, लोगों को हंसाने और मोटिवेट करने से लेकर कई चीजें कर रहे हैं। आइए जानते हैं इन सितारों के बारे में।
यूट्यूब हमारी जिंदगी से जुड़ा एक इम्पॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है जिस पर कई आर्टिस्ट अपने काम को पोस्ट करते हैं। ऐसे में हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ टॉप आर्टिस्ट के बारे में, जिसमें प्राजक्ता कोली का नाम भी शामिल है। प्राजक्ता सब्सक्राइबर्स के मामले में भले ही कई लोगों से पीछे हूं, लेकिन उन्होंने यूट्यूब के साथ साथ उसके बाहर भी अपनी पहचान बना ली है। बता दें कि प्राजक्ता कोली नेटफ्लिक्स की फिल्म मिसमैच में अपने एक्टिंग टैलेंट को दिखा चुकी हैं और साथ ही वो जल्द वरुण धवन की फिल्म जुग जुग जियो से बॉलीवुड डेब्यू करने वाली हैं। अब अगर बात करें भुवन बम की, तो भुवन बम यूट्यूब के अल्टीमेट स्टार हैं। India में भुवन बम की सबसे ज्यादा फैन फॉलोइंग रखने वाले यूट्यूबर में से एक हैं। उनके यूट्यूब चैनल बीबी की वाइन्स के बीस मिलियन से भी ज्यादा सब्सक्राइबर हैं। और तो और भुवन का बनाया कंटेंट ना सिर्फ लोगों को फनी लगता है बल्कि रिलेटेबल भी होता है। भुवन यूट्यूबर के साथ साथ एक्टर और सिंगर भी हैं। अब अगर बात फेमस यूट्यूबर्स की हो तो कैरी मिनाटी को कैसे भूल सकते हैं। जी हाँ, अजय नागर उर्फ कैरी मिनाटी को उनके रोस्ट वीडियो के लिए जाना जाता है। इसके अलावा वो टॉम क्रूज और हेनरी कैविल जैसे हॉलीवुड स्टार्स का इंटरव्यू भी ले चुके हैं। बता दें कि यूट्यूब पर कैरी मिनाटी के इकतीस मिलियन से भी ज्यादा फॉलोअर्स हैं। कैरी जल्द ही अपना बॉलीवुड डेब्यू भी करने वाले हैं।
अब वहीं अगर बात करें अमित भड़ाना की, तो अमित भड़ाना यूट्यूब के सबसे बड़े स्टार्स में से एक है। उनके सब्सक्राइबर्स की लिस्ट भी काफी लंबी है। भड़ाना का कंटेंट इस समय तेईस मिलियन से भी ज्यादा लोग देखते हैं और उनका कंटेंट ज्यादातर फनी और काफी मजेदार भी होते हैं।
बोल दो ना जरा दिल में जो है छुपा, मैं किसी से कहूँगा नहीं। अरमान मलिक, जी हाँ, हम बात कर रहे हैं music and youth sensation prince of romance की। बॉलीवुड के singer, song writer, voice over performer और एक्टर अरमान मलिक जाने माने म्यूजिक डायरेक्टर डब्बू मलिक के बेटे हैं और famous singer, music composer Amaal Mallik के भाई हैं। अरमान अपनी मम्मी ज्योति मलिक के काफी करीब हैं। आइए जानते हैं अरमान के म्यूजिक और रियल लाइफ के बारे में।
बेहद कम उम्र में शोहरत पाने वाले सिंगर अरमान मलिक को प्रिंस ऑफ रोमांस भी कहते हैं। अरमान मलिक आज किसी पहचान के मोहताज नहीं हैं और अरमान बॉलीवुड के बेहतरीन गायकों में से एक हैं। अब हाल ही में प्रिंस चार्मिंग अरमान ने अपना छब्बीसवां जन्मदिन मनाया है। अब अगर बात करें उनके परिवार के बारे में, तो अरमान मलिक के परिवार का म्यूजिक से पुराना नाता रहा है। अरमान हिंदी सिनेमा के मशहूर संगीतकार सरदार मलिक के पोते और अनु मलिक के भतीजे हैं। वैसे अरमान मलिक को चार साल की उम्र से ही इंडियन क्लासिकल म्यूजिक की ट्रेनिंग मिलने लगी थी। जब सारेगामा पा लिटिल चैम्प्स का पहला ऑडिशन आया, उसमें अरमान ने पार्टिसिपेट किया था। उस समय अरमान केवल नौ साल के थे। इस शो में वो टॉप सेवन तक पहुंचकर बाहर हो गए थे। वहीं अरमान ने अब तक के करियर में कई शानदार गाने फैंस के लिए पेश किए हैं। अब आलम ये है कि उनके चाहने वाले सिंगर के गानों का बेसब्री से इंतजार करते हैं। ऐसे में अरमान ने जन्मदिन के खास मौके पर फैंस को एक यूनिक गिफ्ट दिया है। अपने बर्थडे पर अरमान मलिक अपने फैंस के लिए एक सरप्राइज लेकर आए हैं। जी हाँ, M T V E M A award जीत चुके अरमान ने आज अपने नाम का मर्चेंडाइज लॉन्च किया है, जहां स्वेटशर्ट और टी शर्ट और मास्क भी अवेलेबल हैं। बता दें कि अरमान मलिक पहले इंडियन यूथ आर्टिस्ट में से एक हैं जिनका खुद का मर्चेंडाइज है, जो उनके फेमस सॉन्ग से इंस्पायर्ड है। अरमान ने कहा, जब मेरे फैंस की बात आती है तो मेरा ये मानना होता है कि रिश्ते दो तरफा होते हैं। मैं उनके लिए उनके साथ गाना पसंद करता हूँ। उनकी ये एनर्जी और उत्साह मुझे शो के दौरान जोश से भर देती है और सोशल मीडिया पर एक्टिव रहने के लिए प्रोत्साहित भी करती है। मेरे फैंस मुझे खुद का बेहतर संस्करण बनने के लिए हमेशा प्रेरित करते आए हैं। इस मर्चेंडाइज के डिजाइन को भी बहुत ही सतर्कता से चुना गया है, जो मेरे फैंस के साथ मेरे कैजुअल और कंफर्टेबल रिश्तों को दर्शाता है। वो आगे कहते हैं, ये बहुत ही खास प्रोजेक्ट है जिस पर मैं अपनी टीम के साथ लगातार काम कर रहा हूँ, ताकि एक ऐसी वाइब को जीवंत कर सके जो हमें एक दूसरे के साथ जोड़े रखे। मुझे बेहद खुशी है कि आप सभी इसे देख सकते हैं और छू भी सकते हैं।
ये मेरी तरफ से आप सभी के लिए जन्मदिन का उपहार है। मैं आप सभी का शुक्रगुजार हूँ।
बॉलीवुड गपशप में फिलहाल के लिए इतना ही। बॉलीवुड टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स की लाइफस्टाइल, फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कंट्रोवर्सी, हर खबर मिलेगी बॉलीवुड गपशप पर। तो फिर धमाकेदार Entertainment के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News World India.